नमबर वान उसके बाद शाकीव अलहसन इतने गुस्से में चले गए कि उन्हों ने गुस्से में तीनों स्टंपो को खाड़ कर फेक दिया जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह शाकीव अंपायर पर अपना गुस्सा निकाल रहे हैं शाकीव अलहसन ने जो किया उसे कर क्रिकेट फैंस ने जम कर उन्हें ट्रोल किया फैंस ने बांगलादेश क्रिकेट बोर्ड और आइसी सी से यहां तक की मांग करी कि उन्हें बैन कर दिया जाए और फिर शागीव पर पांच लाग रुपए और तीन मैच का बैन लग गया नमर डू हाली में खेले गए टी रोहित शर्मा और केल राहुल को अपना शिकार बनाया था लेकिन शायद उन्हें अपने प्रदर्शन पर काफी गुरूर हो गया था इसलिए उन्होंने ये शर्मनाक हरकत कर दी हुआ कुछ यूं कि जब वो अगले मैच पर बांटरी पर फिल्लिंग कर रहे थे तो पाकिस शर्मनाक बात होती है नमबर थ्री वेसे दो क्रिकट का खेल जो शॉर्ट जुनून से भरा हुआ होता है पर काफी वार ऐसा होता है कि मैच के दौरान खिलाड़ी आपस में टिपड़ी कर देते हैं बहुत बात तो ये जो शॉर्ट जुनून की वजह से खिलाड़ियों में हाद अपाई जैसी सिचुएशन भी क्रियेट हो जाती है ऐसा ही कुछ हुआ जब पाकिस्तान और और अस्ट्रेला के बीच मैच चल रहा था जब पाकिस्तान के बल्ले बाद जावेद मियांदाद ने टेनिस लिली की गेन पर शॉर्ट खेला और एक रन लेने के लिए दू पर तूट पड़े और जैसे देसे अंपाया ने दुनों को शान कराया पर ऐसे बीच मैदान में एक दूसरे को हाँच बैर माना क्रिकेट जैसे स्पोर्ट्स के लिए शरमनाग बात होती है वैसे तो हमारे याँ कहा चाता है कि महमान भगवान होता है लेकिन इंगलेंड की दर्शकों ने क्रिकेट के मक्का कहे जाने वाले लॉड्स के मैदान पर सारी हदे पार कर दी हाली में इंगलेंड औरे पर गई भारती टीम के खिलाडी केल राहूल के उपर ओडिन्स शैंपेइन की बॉडल के धकन फेकने लगी हुआ कुछ ही है कि जब टेस्क मैच के दोरान भारती टीम फिल्डिंग कर रही थी तवी केल राहूल बाउंडरी पर फिल्डिंग कर रहे थे इस दोरान क्रिकेट के दर्शकों ने उन पर शैंपेइन की बॉडल के धकन फेकने शुरू कर दिये जब कपनान कोली ने ये देखा तो उन्होंने केल राहूल को इशारों से सला दी कि जो फेक रहा है तुम भी उन पर ही फेक दो और इसकी शिकायत कोली ने अंपायर से भी की जिसके बाद अंपायर ने उन दर्शकों के उपर कारवाही भी करी इस गटना को देखकर कमेंटेटर भी काफी खुश नहीं दिखे और उन्होंने भी इन फैंस की आलोचना की